लखीमपुर खीरी में किसानों को रौंदने का आरोप झेल रहे केंद्रीय मंत्री Ajay Mishra Teni के बेटे Ashish Mishra फरार हो चुका है। कल तक जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री Ajay Mishra Teni और Ashish Mishra जिस घटना में खुद को आरोपी दोषी होने से साफ इनकार कर रहे थे, वहां पर मौजूद ना होने की बात कर रहे थे, वही Ashish Mishra आज सारे सबूत और सच्चाई सामने आने के बाद पूछताछ से पीछे हट रहा है, पुलिस के सामने पेश होने से डर रहा है। खबर यह है कि बेटे को बचाने के लिए रातों रात अब मंत्री जी उसे यहां से भगाने में लगे हैं, क्योंकि मंत्री जी के आरोपी पुत्र का बचना पूरी तरीके से मुश्किल हो चुका है। yogi राज में सत्ता का इस्तेमाल कर सरकार की संरक्षण में किसानों को कुचलने वाले आरोपी मंत्री के बेटे आशीष से पूछताछ के लिए जब supreme court सामने आया तो यूपी सरकार में खलबली मच गई। supreme court की सख्ती के बाद यूपी पुलिस को मंत्री Ashish Mishra के घर पर समन चिपकाना पड़ा। पुलिस पर बढ़ते भारी दबाव के बाद Ashish Mishra को पूछताछ के लिए आज सुबह करीब 10 बजे बुलाया गया था। लखनऊ आजी लक्ष्मी सिंह का भी बयान मीडिया में आया है कि Ashish Mishra को करीब 10 बजे आज पुलिस के सामने पेश होने को कहा गया था, लेकिन दस बजकर बीस मिनट तक इंतजार करने के बाद भी आशीष पूछताछ के लिए नहीं पहुंचा। इसी बीच उसका फोन बंद आने लगा और उसके नेपाल भागने की जानकारी सामने आई, लेकिन आशीष के भाई ने तब भी इससे साफ तौर पर इनकार किया। मीडिया से बातचीत करते हुए आशीष के भाई ने कहा कि यह कयास निराधार है और आशीष पूछताछ के लिए वकील के साथ अपने उपस्थित होगा। लेकिन चौंका देने वाला खुलासा तब हुआ जब जानकारी के अनुसार पुलिस ने आशीष के फोन का लोकेशन पता करने की कोशिश की तो फोन के लोकेशन नेपाल की राजधानी काठमांडू में मिली, जिसने ये साफ कर दिया कि केंद्रीय मंत्री Ajay Mishra Teni का बेटा आशीष गिरफ्तारी के डर से नेपाल भाग गया है। गिरफ्तारी के डर से वो अपने दोस्त अंकित दास के साथ यहां से फरार हो गया है। आशीष के इस हरकत से अब चीजें और भी ज्यादा साफ हो चुकी है, आरोप गहराता जा रहा है। आशीष का यूं दुम दबाकर भागना इस तरफ इशारा कर रहा है कि लखीमपुर खीरी में किसानों के नरसंहार का आरोपी कोई और नहीं बल्कि केंद्रीय मंत्री जी का लाडला पुत्र Ashish Mishra ही है, जो अब गिरफ्तारी के डर से दुम दबाकर इधर से उधर भागता फिर रहा है। इस पूरे मामले में यूपी पुलिस की लेट लतीफी की अब खूब आलोचना हो रही है, क्योंकि सब कुछ साफ होने के बाद, सबूत होने के बावजूद पुलिस ने चीजों को अनदेखा किया। किसानों से मिलने पहुंची प्रियंका गांधी वाड्रा को झट से गिरफ्तार कर लिया, साथ ही बाकी विपक्षी नेताओं को भी यूपी पुलिस ने गिरफ्तार किया, लेकिन इनसे जो इस घटना का मुख्य आरोपी बताया जा रहा था वो गिरफ्तार नहीं हुआ।
जिसके कारण आज आरोपी आराम से फरार हो चुका है। इसके साथ ही पूरे मामले में यूपी सरकार की मंशा पर भी अब लोग लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं कि हर बार yogi राज में ऐसे एक अपराधी को बचाया जाता है। बीजेपी सरकार अपने नेताओं द्वारा किए गए अपराधों को हर बार छिपाती है और फिर पार्टी में गुलदस्ते के साथ बाद में उनका स्वागत किया जाता है और इस बार भी वही देखने को मिला। लेट लतीफी के कारण आज आशीष पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। अभी तक समन के बाद भी Ashish Mishra या उनके वकील क्राइम ब्रांच के दफ्तर नहीं पहुंचे। वो अब पहुंचेंगे या नहीं, इसको लेकर के भी एक बड़ा संशय बना हुआ है। और आशीष के नेपाल भागने की खबर के बाद लोगों में सरकार और यूपी पुलिस के खिलाफ गुस्सा और भी ज्यादा फूट पड़ा है। ऐसे में अब Ashish Mishra की गिरफ्तारी की मांग लगातार तेज हो रही है। वहीं इसके अलावा आज यूपी सरकार को supreme court में स्टेटस भी जारी करना है। बता दें कि कल कोर्ट ने मामले पर यूपी सरकार से स्टेटस रिपोर्ट मांगी थी। कोर्ट ने घटना का पूरा ब्यौरा मांगा है और अब तक जांच में क्या हुआ इसकी जानकारी मांगी है, जिससे yogi सरकार की मुश्किलें अब और भी ज्यादा बढ़ गई हैं। ऐसे में अब देखना होगा कि yogi सरकार कोर्ट में क्या स्टेटस देती है और Ashish Mishra कब तक पुलिस के गिरफ्त में आता है। Bureau report, the VPN TV.